कवर्धा जिले में वन विभाग की कैंपर योजना के तहत की जा रही तालाब की खुदाई में जेसीबी के इस्तेमाल से भड़के ग्रामीणों ने बीट गार्ड को बंधक बना लिया और जेसीबी को कब्जे में ले लिया। बंधक बनाए जाने की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुँची पुलिस ने बड़ी मशक्कत के बाद ग्रामीणों को समझा बुझाकर गार्ड को मुक्त कराया, लेकिन जेसीबी अभी भी उनके कब्जे में ही है। ग्रामीण मशीन से खुदाई के बजाय उन्हें काम दिए जाने की मांग कर रहे हैं।
मामला बोड़ला ब्लॉक अंतर्गत ग्राम घोघा का है। ग्राम पंचायत के अंतर्गत आने वाले खैरबना बीट में वन विभाग द्वारा कैंपा योजना के तहत आठ लाख रुपयों की लागत से तालाब बनाया जा रहा है, जिसके लिए वन विभाग द्वारा जेसीबी से खुदाई की जा रही है। ग्रामीणों का आरोप है कि दो माह पूर्व उनके द्वारा कार्य किया जा रहा था, जिसके बाद वन विभाग ने लाखों का नुकसान होने का हवाला देकर काम बंद करा दिया था। दो माह बाद अचानक वन विभाग द्वारा रातों रात चोरी छिपे जेसीबी से तालाब बनवाया जा रहा है। इस पर ग्रामीणों ने रोष जताते हुए बीती रात मौके पर पहुँचे और कार्य को बंद कराते हुए बीट गार्ड ललित दुबे को बंधक बना लिया। ग्रामीणों का स्पष्ट कहना है कि यह काम उन्हें मिलना चाहिए, अन्यथा काम बंद कर दे।
जब हमन यहाँ पता करें कि हमारे यहाँ तीरा में खेत है और वहाँ जिन आदमी हमन दिखे ते मन बताइन कि जेसीबी चलत है रात में वही में जा हाँ जब रात के आन हमन ना तो जेसीबी चलत सब पकड़े भी
अच्छा के झन पकड़े हो का हो
एमा हमन चालीस पचास झन रहन।
हम्म तो भग गए का होइस?
हाँ। हमन बीट गार्ड ला रात भर पकड़ के रखे रहन मगर सुबह कन भाग अपन गाड़ी में।
सर इन लोग मारपीट कर रहे थे।
हाँ
हम लोग इसलिए अपनी जान बचा के जंगल में छुप गए थे सर।
हाँ अच्छा आप आप कहाँ?
और कंडक्टर कंडक्टर को मारे पीटे हैं सर।
अच्छा जेसीबी चालक आप क्या करते हो?
जी। मैं जेसीबी चलाता हूँ सर।
अच्छा।
जी।
कितने बजे की घटना है?
ये सर साढ़े नौ बजे के करीब का घटना है। इन लोग आए एकदम से दन दन मोटरसाइकिल से बंद करे और जी।
आपकी जेसीबी चल रही थी उस समय?
मतलब बंद करने वाला था सर मैं खाना खाने के लिए और उसी समय आए इन लोग और मारपीट किए और फिर मैं इनसे जान छुटा के अपने जंगल में छुप गया सर। फिर अपने सेठ को लगाया फ़ोन, तब फिर एक सौ बारह नंबर को भी लगाया, फिर आए सर।
वहीं तालाब की खुदाई कर रहे जेसीबी के ड्राइवर ने ग्रामीणों पर मारपीट का आरोप लगाते हुए कहा कि बड़ी संख्या में ग्रामीण पहुँचे और काम बंद करा दिया। उसके साथ मारपीट शुरू कर दी, जैसे तैसे ग्रामीणों के चुंगल से निकलकर भागा। पूरी रात जंगल में गुजारनी पड़ी। वहीं ग्रामीण जेसीबी ड्राइवर के आरोप को खारिज करते हुए यह कहते हैं कि उन्होंने किसी से मारपीट नहीं की, ड्राइवर झूठ बोल रहा है। ग्रैंड ACN9 news के लिए कवर्धा से संजू गुप्ता की रिपोर्ट।